अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से प्लॉट्स बनाए जाते हैं। data visualization की थ्योरी आपको पहली वीडियो में हमने बता दी है, जिसका लिंक ऊपर आ रहा होगा या नीचे डिस्क्रिप्शन में आ रहा होगा। आप वहाँ से data visualization की थ्योरी देख सकते हैं कि क्यों प्लॉटिंग की जाती है। इस लेक्चर में स्पेसिफिकली मैं आपको बताने वाला हूँ कि python को यूज़ करते हुए कितने ज़्यादा प्लॉट आप बना सकते हैं, आप सोच भी नहीं सकते। टाइम ज़ाया किए बगैर स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे नई एक जुपिटर नोटबुक बनाऊंगा जिसका नाम लिटरली मैं प्लॉट रखने वाला हूँ। I P Y N B की फ़ाइल बनाई मैंने, ठीक है। और यहाँ पे मैंने जो गलती की है वो बेसिकली क्या है ये आप लोगों को पता है कि यहाँ पे जब भी आपने एक फ़ाइल बनानी होती है तो plots dot I P Y N B करेंगे तो वो जुपिटर नोटबुक की फ़ाइल बनेगी। मैंने यहाँ पे जुपिटर नोटबुक की फ़ाइल बना ली है। तो सबसे पहला काम जब भी आप प्लॉटिंग करते हैं वो ये होता है कि आपने किस तरीके से प्लॉट्स को बनाना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पे बेसिकली देखने वाले हैं कि प्लॉट बनाते वक्त कौन सी लाइब्रेरीज इंपोर्ट करनी है। तो पहले जो हमारी नोटबुक है उसको ज़रा अच्छे तरीके से कर लेते हैं, plotting in python, ठीक है जी। plotting in python मैंने यहाँ पे इसका नाम दे दिया नोटबुक का। इसको मैं मार्क डाउन के थ्रू लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखता हूँ बाय डॉक्टर अम्मार तुफैल, ठीक है। मैं इतना सा काम करता हूँ। अब आगे चलते हैं। सबसे पहले करनी है इंपोर्ट लाइब्रेरीज। उसके लिए आप करेंगे import pandas as P D, import numpy as N P and import matplotlib dot P L T नहीं dot pyplot as P L T, और इसके अलावा फिर और करेंगे seaborn import seaborn as S N S. ये आपने चार लाइब्रेरीज इंपोर्ट करनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है वो हम देखने वाले हैं। इसके बाद आपने क्या काम करना है, आपने जैसे लाइब्रेरीज इंपोर्ट हो जाएंगी आपने यहाँ पे डेटा सेट इंपोर्ट करना है, इंपोर्ट डेटा सेट। हम जिस डेटा सेट पे काम करने वाले हैं वो कश्ती का डेटा है जो हमने पिछले लेक्चर्स में आपको बताया, वो S N S dot load data set इसके अंदर मतलब कि टाइटैनिक का डेटा सेट है, टाइटैनिक का, ठीक है। इसके इर्द गिर्द मैंने लगाने थे इन्वर्टेड कॉमास, तो ये मेरे पास टाइटैनिक का डेटा सेट आ गया जो कुछ इस तरीके से नज़र आता है। इसको मैंने नाम दे दिया कश्ती का, ठीक है। आप इसको डेटा फ्रेम का भी नाम दे सकते हैं, लेकिन मैंने कश्ती का क्यों दिया है we will see now. हमने जब डेटा को यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया, now we know कि हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा काम कर सकते हैं। डेटा की शेप, इन्फो और वो सारा कुछ हमने ऑलरेडी पिछले वीडियोस के अंदर देख लिया हुआ है। तो यहाँ पे मैं उन चीज़ों को रिपीट नहीं करने वाला because I want to do something about data plotting, ठीक है। तो प्लॉटिंग से पहले एक चीज़ का आपने खास ख्याल रखना है, आपने सिर्फ एक काम जो है वो ज़रूर करना है, आपने इन्फो करके चेक कर लेना है कौन सा पैरामीटर क्या बता रहा है, ठीक है। और ये फंक्शन लगाना है, एट्रीब्यूट नहीं लगाना हमने।
तो यहाँ पे आप चेक करें कि यहाँ पे डेटा टाइप जो है इंटीजर, इंटीजर यानी कि न्यूमेरिक, और यहाँ पे आपके पास कैटेगोरिकल आती है यानी कि दो कैटेगरीज आती हैं, फिर फ्लोट, फिर इंटीजर, फिर इंटीजर। तो हम इसको किस तरीके से चेक करते हैं, किस तरीके से प्लॉट करते हैं। तो प्लॉट करने से पहले आपने ये भी देखना होता है कि कहाँ पे नल वैल्यूज़ ज़्यादा आती हैं। तो नल वैल्यूज़ देखने के लिए आप सिंपली क्या करते हैं, एक कमांड लगाते हैं, इसको मैं बोलता हूँ कश्ती, ठीक है, डॉट, बल्कि इसको बोलते हैं डॉट इज़ नल और डॉट सम, कश्ती डॉट इज़ नल पहले लगा के देखते हैं कि हमारे पास नल वैल्यूज़ आती हैं कि नहीं आती। तो हमारे पास जहाँ जहाँ पे नल वैल्यूज़ आ रही थी वो यहाँ पे हमारे पास आ जाएंगी। अब यहाँ पे करते हैं सम, तो आप चेक करें कि यहाँ पे जिस के अंदर जितनी नल वैल्यूज़ यानी कि खाली वैल्यूज़ होंगी वो आ जाएंगी। यानी पहले में कोई नहीं है, दूसरे में कोई खाली नहीं है, तीसरे में नहीं है, चौथे एज के अंदर 177 नल वैल्यूज़ हैं और हमारे पास डेक के अंदर 688 है। तो हम क्या करते हैं, नल वैल्यूज़ को डील करते हैं, नल कॉलम्स को हम इस तरीके से डील करते हैं। तो हमने ये चेक कर लिया कि यहाँ पे तीन जो कॉलम हैं उनके अंदर बेसिकली नल वैल्यूज़ हैं, ठीक है, एज, डेक एंड हमारे पास इम्बार्क टाउन के अंदर दो वैल्यूज़। तो हम इनको एहतियात से डील करेंगे। डेटा रैंगलिंग के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इन चीज़ों को, अ, डील करना है, but for now we will plot something. तो प्लॉट करने के लिए आपने पहले क्या करना है वो हम देखते हैं। आपने करना है यहाँ पे कश्ती, कश्ती के अंदर आपने रखना है survived, survived dot value count, value counts लिखने के बाद आपने डॉट फिर बाद में करना है प्लॉट। प्लॉट किस चीज़ को करना है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ काइंड इज इक्वल टू, इसके अंदर मैं लिख देता हूँ बार प्लॉट। बार प्लॉट को हमने ड्रा करना है। लेट्स सी कि हमारे पास बार प्लॉट आता है कि नहीं आता। तो आप चेक करें कि ये हमारे पास एक बार प्लॉट आ गया। हमने क्या किया है, हमने काउंट वैल्यू करके इसका फिर बार प्लॉट बनाया है कश्ती का आगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप बार प्लॉट बना सकते हैं। हम एक और काम यहाँ पे कर सकते हैं, basically S N S dot count plot. Count plot बनाने के बाद यहाँ पे हम लिख सकते हैं सर्वाइव्ड, मतलब ये कि सर्वाइव्ड और डेटा इज इक्वल टू कश्ती का, कश्ती यानी कि टाइटैनिक के डेटा सेट के अंदर जो सर्वाइव है उसका हम बनाते हैं। लेट मी सी ये क्या मसला बन रहा है, यहाँ पे ठीक हो गया। तो हमने जो पहले प्लॉट बनाया वो एक तरीके से काउंट प्लॉट ही बना है। यहाँ पे हमने वैल्यू काउंट्स को लेके सर्वाइव्ड की उसको प्लॉट किया है। आप ये भी काम कर सकते हैं कि आप बेसिकली कश्ती डॉट सर्वाइव्ड लिखने के बाद वैल्यू काउंट से आगे बार प्लॉट की टाइप बता दें तो इस तरीके से भी बन सकता है, नहीं तो आप यहाँ पे S N S dot count plot लगा के भी बना सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि सर्वाइव्ड आपके पास यहाँ पे आ चुका है तो आप सर्वाइव्ड को बेसिकली इस प्लॉट को आप फर्दर मूव करें तो यहाँ पे आप ह्यू का आर्गूमेंट देंगे और आप पूछ सकते हैं कि अगर सेक्स को ह्यू के अंदर रख लें तो आपके पास यहाँ पे वैल्यूज़ आएंगी जो आपको बताएंगी कि मेल और फीमेल किस तरीके से यहाँ से निकल रहे हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से इस पे काम करते हैं। अब आप देख लें कि मेल और फीमेल यहाँ पे जो ब्लू है वो मेल को शो कर रहा है और सर्वाइव्ड नीचे आ रहा है, यानी वन जो है वो सर्वाइव किए हैं इस कश्ती में, ज़ीरो सर्वाइव नहीं किया। तो आप इस तरीके से इसको देख सकते हैं, ठीक है जी। तो ये हमारे पास एक बार प्लॉट बन गया। बार प्लॉट के बाद आप जो है वो स्कैटर प्लॉट भी बना सकते हैं। कैसे बनाते हैं स्कैटर प्लॉट वो हम देखते हैं। अब आगे है हमारे पास स्कैटर प्लॉट। स्कैटर प्लॉट बनाने के लिए आपको P L T dot scatter लिखना होगा। P L T dot scatter, scatter लिखने के बाद इसके अंदर आपने एक्स की वैल्यू देनी होती है, ठीक है। एक्स हमारे पास जो है फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे एक्स लेते हैं एज को, स्ट्रिंग हमेशा उसके अंदर आनी है। हम मैं ऐसे कर लेते हैं इसको, डेटा इज इक्वल टू कश्ती कॉमा एक्स एक्सिस पे आएगा एज एंड हम वाई एक्सिस पे ले लेते हैं फेयर। एज और फेयर का हम कोरिलेशन या हम एक ग्राफ बनाते हैं स्कैटर प्लॉट लाइक दिस। तो आप देखें कि जहाँ पे एज होगी उस हिसाब से हमारे पास प्लॉट आ गया। तो यहाँ पे हमारे पास एक्स एक्सिस पे एज है और वाई एक्सिस पे क्या हमारे पास आ रहा है, आपको पता है स्कैटर आ रहा है। कौन सा? फेयर। ये किराया पाउंड के अंदर और ये हमारे पास एक्स एक्सिस के अंदर क्या है, एज है। तो यहाँ पे डिपेंड करता है कि क्या एज बढ़ने से किराया बढ़ रहा है, नहीं, ऐसा नहीं हो रहा। लेकिन हम यहाँ पे एक और आर्गूमेंट लगा सकते हैं, hue is equal to P class. Let's see अब क्या होता है। यहाँ पे पी क्लास का आर्गूमेंट जो है वो नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा, we will see. Unknown argument hue, अच्छा अननोन है, यहाँ पे शायद कलर आएगा क्योंकि ये हम पी एल टी यूज़ कर रहे हैं। लेट्स सी, नहीं कलर भी नहीं आ रहा, तो यहाँ पे क्या आएगा, परेशानी वाली बात है। तो अगर आप इसको ज़रा चैट में लिखें कि यहाँ पे क्या आना है, दैट वुड बी ग्रेट, क्योंकि यहाँ पे हमने इसको कलर वाइज डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है, स्कैटर प्लॉट को। अब कैसे करना है मैं आपको वो करके दिखाता हूँ। आपने पिछले कोड के अंदर चेंज करके उसको लेना है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ S N S dot scatter plot, ठीक है। इसके अंदर मैं सेम कोड को लेके आता हूँ, ये वाला जो कोड है हमारा, ये मैं यहाँ से उठाता हूँ, कॉपी करके मैं यहाँ पे ले आया, ठीक है। इसके अंदर मैंने पेस्ट किया। अब यहाँ पे अगर मैं ह्यू लगाता हूँ तो इसे काम करना चाहिए। लेट्स सी, लाइक दिस, ठीक है। तो आपने पिछले कोड के अंदर कुछ चेंजेस करके मुझे बताना है कि किस तरीके से आप वहाँ पे कलर चेंज करते हैं। ये एस एन एस की लाइब्रेरी है, पीछे वाली पी एल टी जो थी वो matplotlib की थी। आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फर्स्ट क्लास का रेंट ज़्यादा है। आप खुद चेक कर लें कि डार्क कलर जो है, अ, लाइट कलर जो है वो फर्स्ट क्लास है, सेकंड क्लास जो है वो थोड़ी सी डार्क है, और जो डार्केस्ट कलर है वो हमारी थर्ड क्लास है। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि अच्छा भाई किसका जो है वो ज़्यादा हमारे पास क्या आ रहा है, फेयर आ रहा है, ठीक है। एज और फेयर क्या लिंक कर लें, नहीं कर रहे, मतलब तीस से चालीस तक कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा फेयर भी पे किया है, हो सकता है वो बाद में आए हों। तो आप इस तरीके से जो है वो स्कैटर प्लॉट बना सकते हैं। स्कैटर प्लॉट बनाने के लिए आपको बेसिकली कुछ जो चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है वो मैंने आपको बताई है। आपको दोनों न्यूमेरिक वेरिएबल्स आपके पास होने चाहिए और दोनों ही आपके पास नंबर्स हों, मतलब फ्लोट या इंटीजर, और यहाँ पे जो है वो आपके पास कैटेगरी होनी चाहिए। अगर मैं एज की बजाय यहाँ पे सेक्स का बनाता ना स्कैटर प्लॉट तो कैसा बनता देखें, ये चेक करें। आपके पास स्कैटर प्लॉट तो आ गया है मेल और फीमेल का, लेकिन ये स्कैटर्ड नहीं है, ये एक, एक पॉइंट के ऊपर ऐसे इस तरीके से जा रहा है, ठीक है। तो आप ये इस तरीके से भी बना सकते हैं। अगर मैं सेम कोड को कॉपी करूं, यहाँ से मैं इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और पीछे लिखता हूँ S N S dot, sorry इसके मैं बैक साइड पे लिखता हूँ S N S dot bar plot. तो इसको हम ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, अगर होता है तो ये चेक करें तो ये बार प्लॉट ऑटोमेटिकली बन गया मेल और फीमेल का वन टू थ्री क्लासेस का। तो seaborn जो है लाइब्रेरी आपको ये फ्रीडम देती है कि आपका कोड तकरीबन सेम रहता है, ठीक है, इसके अंदर वाला, और सिर्फ जो चेंजेस आती है वो यहाँ पे आती हैं, ठीक है। हमने क्या किया है, हमने यहाँ पे मेल और फीमेल का जो रेंट है उसका अंदाज़ा लगाया कि लड़कियों ने ज़्यादा दिया या हमारे पास लड़कों ने ज़्यादा दिया, औरतों ने या मर्दों ने। फिर बाद में फर्स्ट क्लास में ज़्यादा दिया फीमेल्स ने, ठीक है, हाईएस्ट रेंट उन्होंने दिया। थर्ड क्लास में तकरीबन बराबर है और सेकंड में भी तकरीबन बराबर है दोनों का। तो इस तरीके से हम प्लॉट करते हैं चीज़ों को, बार प्लॉट या स्कैटर प्लॉट या हम डिफरेंट किस्म के जो प्लॉट्स हैं उनको ड्रॉ कर सकते हैं। आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब आगे चलते हैं। मैं यहाँ पे सिंपली करता हूँ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लॉट है, इसको बोलते हैं S N S dot pair plot, और इसके आगे मैं सिर्फ कश्ती लिख देता हूँ। Let's see हमारे पास क्या आता है। सॉरी फॉर दिस एरर, अक्सर औकात आप कुछ और प्रेस कर देते हैं तो वो ये मसला बनता है। Let's see, तो ये प्लॉट अच्छा खासा टाइम लेता होता है, ये मैं पहले आपको बता दूं, क्योंकि इसने हर वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल के अगेंस्ट जो है वो रन करना होता है। अक्सर औकात ये टाइम इतना ज़्यादा लेता है कि आपके सिस्टम को कम अज़ कम एक दो मिनट लग जाते हैं। मेरे पास हैवी सिस्टम है तो शायद इस वजह से टाइम जो है वो कम ले। तो आप चेक करें, इस किस्म का प्लॉट हमारे पास बना है, पेयर प्लॉट इसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है, हर एक वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल के अगेंस्ट ड्रॉ किया जाता है। यानी कि चेक करें, कि इसमें पेयर्स बनाए जाते हैं। सर्वाइव्ड का अलोन के साथ बना है पेयर, ठीक है, अडल्ट मेल का पी क्लास के साथ बना है, फेयर का इस तरीके से। आप ये यहाँ पे अगर बेसिकली आप यहाँ से अलोन से इधर को जाएंगे तो ये नीचे सारे अलोन के साथ सभी का कंपैरिजन बना है। अडल्ट मेल के साथ जाएंगे तो उनका सभी के साथ बना है, इस रो में जाएंगे तो फेयर का सभी के साथ बना है। तो पेयर प्लॉट का मतलब है कि हर एक कॉलम का दूसरे कॉलम के साथ पेयर बना के, यानी कि मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि कश्ती डॉट कॉलम्स ले गए हम। अब हमने क्या किया है, यहाँ पे हमने किया था सेक्स और फेयर को ड्रा, ठीक है, लेकिन पेयर प्लॉट के अंदर सर्वाइव्ड सभी के साथ पेयर बनाया, पी क्लास का सभी के साथ, सेक्स का सभी के साथ, एज का सभी के साथ, सिबलिंग स्पाउस का सभी के साथ, ठीक है, पेरेंट्स और चिल्ड्रन का सभी के साथ, fair, embark, class, who, adult, सभी का सभी के साथ पेयर बनाए, ठीक है। तो इसको हम पेयर प्लॉट बोलते हैं। कैसे, किस तरीके से हम इसको आगे लेके चलते हैं, we will see later on. अब हम बनाते हैं हिस्ट प्लॉट। हिस्ट प्लॉट कैसे बनता है वो अब आप देखते हैं। हिस्ट प्लॉट बनाने के लिए आपको बेसिकली ये करना पड़ता है कि आप यहाँ पे कश्ती लिखें, कश्ती लिखने के बाद डॉट हिस्ट लिखने के बाद आप इसको रन करके देखते हैं कि प्लॉट बनता है या नहीं बनता। तो ये इस तरीके से आपके पास जितने न्यूमेरिक वेरिएबल हैं उनका हिस्टोग्राम बन जाएगा, सिंपल एक छोटी सी कमांड से, ठीक है। और अगर इनकी बेल कर्व बन रही है तो ये डेटा सही है, वरना हमें इसको सेट करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप हिस्ट प्लॉट बना सकते हैं सभी के सभी का। अगर आपने यहाँ पे ये इनको बोलते हैं बार्स को बिन्स बोलते हैं, बिन्स, ठीक है। अगर आप बिन्स का नंबर चेंज कर देंगे, bins is equal to ten कर देता हूँ अगर मैं, लेट्स सी, तो आप चेक करें कि बिन्स जो हैं हर किसी के पास टेन टेन आ जाएंगी। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे फिगर का साइज भी चेंज कर सकता हूँ, fig size is equal to, मैं इसको कर देता हूँ nine by seven, let's see. तो चेक करें कि यहाँ पे फिगर का साइज जो है वो भी चेंज हो गया है। We will rerun this just to see, check करें, ठीक है। तो ये फिगर का साइज चेंज हो गया। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इनके, अ, जो वेरिएबल पहले आपस में एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए थे वो भी नहीं हो रहे। और अगर मैंने ग्रिड को रिमूव करना है तो मैं grid is equal to false कर दूंगा, ग्रिड। तो आप चेक कीजिएगा पीछे से ग्रिड रिमूव हो जाएगा लाइक दिस। तो आप इस तरीके से हिस्टोग्राम बना सकते हैं। हिस्टोग्राम बनाने के लिए आपको बेसिकली यही काम करना पड़ता है जो अभी मैंने आपको बताया, और इसमें आपको और कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, मतलब सीधा सीधा हिस्ट लिखेंगे और आपके पास हिस्टोग्राम बन जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं बॉक्स प्लॉट की तरफ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ S N S dot box plot ठीक है, लिखने के बाद यहाँ पे सेम वही फॉर्मूला कॉपी कर देता हूँ जो मैंने ऊपर लगाया था, सही है, सेम बार प्लॉट वाला। तो आप चेक करें आपके पास बॉक्स प्लॉट बन गया है, ठीक है। ये बॉक्स प्लॉट क्या है, ये बॉक्सेस हैं और इसको हमने कैटेगरी वाइज जो है वो सेपरेट किया हुआ है। अगर मैं यहाँ से कैटेगरी रिमूव कर दूँ तो आपके पास बॉक्सेस कुछ इस तरीके से बनेंगे। मेल और फीमेल का बन गया। मैंने इसको फर्दर कैटेगराइज किया है यहाँ पे ये वाला कोड पी क्लास का पेयर बना के, तो आप चेक करें कि हमारे पास पी क्लास का बन गया। अगर आप यहाँ पे पेयर चिल्ड्रन करें तो उसका भी बन सकता है, ठीक है, लेकिन आपके पास जितनी यूनिक वैल्यूज़ होंगी उतने कलर्स आ जाएंगे। यूनिक वैल्यूज़ याद हैं आपको, नहीं याद तो पिछला लेक्चर देखिए, आपको समझ आ जाएगी। इसके अलावा हमारे पास हु का था। हु में क्या होता है, चेक करें, मैन, वुमेन एंड चाइल्ड, तो इस तरीके से तीन कलर्स बन गए। जहाँ पे जो वैल्यू नहीं होगी वो वहाँ से रिमूव हो जाएगी। इसके अलावा क्या हम बना सकते हैं, और हम एम्बार्क्ड टाउन का बना सकते हैं, ठीक है। अब मुझे उसके स्पेलिंग याद नहीं है तो मैं सिंपली क्या करूँगा, डी एफ डॉट कॉलम्स लिखूंगा यहाँ पे, इसको रन करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास डी एफ नहीं, सॉरी, कश्ती डॉट कॉलम्स, कश्ती डॉट कॉलम्स, मैं ये रन करता हूँ यहाँ पे तो ये मेरे पास इस तरीके से सारी चीज़ें आ गई हैं। अब यहाँ पे क्लास को अगर हम सिंपली करें तो, तो मैं यहाँ से मुझे पता है कि कौन-कौन सी कैटेगरीज हैं, तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्लास यहाँ पे उस हिसाब से हमारे पास बॉक्स प्लॉट बन गया। इसी बॉक्स के आगे अगर आप, मैं इसको कॉपी करता हूँ, मैंने सिर्फ एक दो अल्फ़ाबेट्स की चेंज करनी है, प्लॉट चेंज हो जाना है। लुक, बॉक्स के आगे ई एन लिखना है, बॉक्स एन, दैट्स इट। लें जी, आपका प्लॉट की टाइप चेंज हो गई है। समझ आई बात की? टाइप यहाँ पे आपकी चेंज हो गई है। अब आपकी यहाँ पे असाइनमेंट ये है कि आपने हर एक प्लॉट का टाइटल चेंज करना है, ठीक है। मतलब टाइटल को कैसे चेंज करते हैं, यहाँ पे आपकी असाइनमेंट है how to change the X and Y axis titles. वो आपने टाइटल चेंज करके प्लॉट का वो मुझे सेंड करना है, ठीक है। ये आपकी असाइनमेंट है। क्यों ये असाइनमेंट है, बहुत ईजी है, आप जब करेंगे आपको समझ आ जाएगी और आपको ये ज़्यादा तरीके, अच्छे तरीके से आपको ये, अ, मतलब सीखने में मदद मिलेगी, ठीक है। अब आप एक यहाँ पे हम और एक प्लॉट बनाते हैं जिसे सब प्लॉट बोला जाता है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंपली इसको कॉपी करता हूँ, एक कोड को मैंने कॉपी किया कहीं से, मैं आपको भी उसको समझाता हूँ कि क्या चीज़ है। सॉरी, ये कोड है, इसको रन करते हैं पहले। एरर दे रहा है क्योंकि टाइटैनिक हमने नहीं लिया, हमने इसको कश्ती बोला है, तो जहाँ पे टाइटैनिक आएगा हम वहाँ पे कश्ती लगा देंगे। दैट्स इट, लेट्स सी। अभी भी हमारे पास सर्वाइव्ड जो है वो एस छोटे के साथ है, पी क्लास भी पी छोटे के साथ है, और एज भी हमारा ए छोटे के साथ है, और फेयर भी हमारा ऐसे है। Let's see now at line three, line three यहाँ पे फेयर हमने ये नहीं किया, इसके अलावा क्या है, यहाँ पे फेयर का स्ट्रिंग नहीं थी। तो ये चेक करें, हमारे पास सेपरेट ग्रिड भी बन जाता है। कैसे, मतलब हमने क्या किया यहाँ पे S N S dot facet grid, इसको फेसेट ग्रिड बोलते हैं। ग्रिड क्या, पहला एक ग्राफ, दूसरा ग्राफ, तीसरा ग्राफ, इस तरीके से आप चलते हैं कश्ती के अंदर। Hue is equal to survived हमने कर लिया, मतलब जो कलर है वो सर्वाइव्ड का हो, ह्यू का मतलब, और col is equal to column मतलब पहला कॉलम, दूसरा कॉलम और तीसरा। ग्राफ के अंदर तीन कॉलम बनाए हमने, उसको पी क्लास कह दिया, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। फिर मार्जिन टाइटल जो है वो हमने ट्रू कर दिया, मतलब जो मार्जिन टाइटल है यहाँ पे हमने इसे ट्रू कर दिया, ठीक है। टाइटल जो है वो मार्जिन के ऊपर आए। मार्जिन क्या होता है, ये जो हाशिया होता है लेफ्ट साइड पे। फिर बाद में पैलेट इज इक्वल टू वन कर दी, सी ग्रीन पैलेट। ये पैलेट्स क्या होती हैं, ये कलर्स होते हैं जो ऑटोमेटिकली आपके ग्राफ को असाइन किए जाते हैं, ठीक है। इसको अगर हम grey is equal to zero कर देंगे, जीरो, अ, कॉलन ग्रे कर देंगे तो ये पैलेट की वैल्यू है। आप सी ग्रीन पैलेट देखिएगा एस एन एस के अंदर तो आपको समझ आ जाएगी। मतलब यहाँ पे अगर हम जाएं, यहाँ पे सी ग्रीन पैलेट seaborn, तो आप इस तरीके से जो पैलेट्स हैं ना वो सारी की सारी लाइक दिस वन, ये पैलेट्स हैं, ये कलर्स होते हैं। आप यहाँ से इनका कोड लेके वहाँ पे लिख सकते हैं। मतलब येलो ग्रीन अगर हम करेंगे तो वो चेंज हो जाएगा, सिर्फ नाम चेंज करना है यहाँ पे तो आपकी पैलेट के कलर चेंज हो जाएंगे। तो इसको ट्राई कीजिएगा। फिर हमने जी को दोबारा से मैप किया और उसके ऊपर हमने प्लॉट स्कैटर प्लॉट बनाया, ठीक है। हुआ क्या कि जब हमने पहला कोड रन किया डजेंट हैपन एनीथिंग, सिर्फ हमारे पास क्या बना जनाबे वाला, कैनवस बना है और उसके ऊपर हमारे पास चीज़ें आ गई हैं। अब कैनवस के ऊपर हमने शर्रे फायर करने हैं, याद है ना बात, शर्रे फायर करने हैं और P L T dot scatter बनाना है, फेयर और एज को हमने लेना है, edge colour is equal to white कर देना है। लेट्स सी, तो चेक करें जी हमारे पास इस तरीके से हमारे पास जो है वो प्लॉट बनता है। अगर मैं वाइट से ब्लैक करता हूँ तो लेट्स सी आपके पास ब्लैक आ जाएगा, या सॉरी ब्लू करता हूँ तो यहाँ पे हम इस तरीके से कलर को चेंज करते हैं और ऐड लीजेंड कर दिया। ये लीजेंड होता है ग्राफ का, ये लीजेंड होता है। अगर आप इसको निकाल देंगे तो ये लीजेंड यहाँ पे नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप ग्रिड प्लॉट बनाते हैं, ठीक है। इस कोड को आपने समझना है और ग्रिड प्लॉट मुझे बना के सेंड करना है, ठीक हो गया जनाब। अगर आप ग्रिड प्लॉट जो है सर्वाइव्ड की बजाय यहाँ पे पी क्लास की बजाय कुछ और लिखते हैं, फॉर एग्जांपल मैं इसी कोड को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और अब आपको पी क्लास की बजाय यहाँ पे अगर हम सेक्स लिखते हैं तो हमारे पास कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। मतलब सिर्फ एक वैल्यू चेंज की तो कॉलम ऑटोमेटिकली हमारे पास दो आ गए, क्योंकि सेक्स के अंदर दो ही यूनिक वैल्यू है, ठीक है। अगर हु लिखूंगा तो यहाँ पे मेरे पास तीन आएंगी, मैन वुमेन और चाइल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे चेक करें जनाब, ये हमारे पास तीन वैल्यूज आ गई। तो इस तरीके से प्लॉट बनते हैं। प्लॉट को बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन समझ के बनाना वो मुश्किल काम है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपने कैसे प्लॉट बनाने हैं और किस तरीके से वो आगे चलते हैं, ठीक है जी। अब हम बनाते हैं यहीं पे एक और किस्म का प्लॉट। मैं पिछले कोड को कॉपी करता हूँ। रीज़न बिहाइंड दैट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि seaborn के अंदर कितनी ज़्यादा खासियत है। मैं यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ, सारे कोड को एंड पे जाते हैं, यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करता हूँ और बॉक्स प्लॉट की बजाय या बॉक्सन की बजाय मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्ट्रिप प्लॉट। लेट्स सी क्या हमारे पास आता है। ये है जी स्ट्रिप प्लॉट, ठीक है। तो बार्स के अंदर बेसिकली आपके क्या आए हैं, पॉइंट्स आई हैं, बार्स नहीं आई। तो ये बार प्लॉट क्या होता है, ये सिर्फ पॉइंट्स को एक स्कैटर्ड के थ्रू वहां पे प्रिंट कर देता है। तो स्ट्रिप प्लॉट क्या होता है, वो बेसिकली बार प्लॉट और स्कैटर प्लॉट का मजमुआ है, ठीक है। तो आप इस तरीके से बार प्लॉट बना सकते हैं, स्ट्रिप प्लॉट बना सकते हैं। फिर हमारे पास एक आता है हीट मैप, ठीक है। हीट मैप क्या होता है उसको हम बनाते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से उसको लेके चलना है हमने। हम यहाँ पे करते हैं जनाब हीट मैप, सबसे ब्यूटीफुल प्लॉट है ये हीट मैप। कैसे बनेगा, हमें पहले कोरिलेशन निकालना पड़ेगा। कॉर इज इक्वल टू कश्ती और डॉट कोर, ये हमने एक पैरामीटर ले लिया। क्या होता है मैं आपको ये समझाऊंगा, अब फिर हम इस पे देखेंगे। फिर हमने करना है P L T dot figure. Figure बनाने के लिए टेन बाई टेन की हमने फिगर रख लेनी है, ठीक है। यहाँ पे फिगर आना है, फिगर के अंदर आएगा fig size is equal to ten comma ten. दस बाई दस की हमने एक फिगर बनानी है, लाइक अभी आपको समझ आएगी। फिगर बनाने के बाद हमने करना है S N S dot heat map. Heat map के आगे हमने किस चीज़ को ड्रॉ करना है, वो है कोर, यानी कि कोरिलेशन को ड्रॉ करना है। और हम देखते हैं अब ये कैसे ड्रॉ होता है।
तो ये प्लॉट है जी हीट मैप। बेसिकली आप यहाँ पे जो कलर आपको शो कर रहे हैं वो कोरिलेशन बता रहे हैं कि सर्वाइव्ड के चांसेस दूसरे वेरिएबल के साथ बढ़ रहे हैं कि कम हो रहे हैं। कोरिलेशन क्या होता है? किसी चीज़ का बढ़ना या कम होना एक चीज़ की वजह से। फॉर एग्जांपल फूड और वेट का क्या कोरिलेशन है? अगर मैं कहूँ कि ज़्यादा खाना खाने से ज़्यादा वज़न तेज़ होता है, वज़न होता है, तेज़ नहीं होता, ज़्यादा खाना खाने से ज़्यादा वज़न होता है आपका, तो इसका मतलब है इन दोनों का पॉजिटिव कोरिलेशन है, यानी कि इसकी वैल्यू ज़ीरो से वन तक है, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि ज़्यादा खाना खाने से वज़न कम होता है तो वो उसका नेगेटिव कोरिलेशन होगा, ठीक है। ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है, ठीक है, कम बारिश आएगा तो कम पानी आएगा। तो ये वही चीज़ है, कोरिलेशन माइनस वन से वन की तरह होता है, माइनस वन से वन तक होता है कोरिलेशन। और जब आपका ज़ीरो है कोरिलेशन, इसका मतलब है कि खाना खाने से वज़न पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो इसकी मिसाल आप ऐसे ले लें कि सुक्के बंदे मेरे जैसे, ठीक है, कोई इतने हैंडसम ना हों जो, I am just kidding, I am I am very handsome, तो आपको पता है। खैर, तो जो जिन बंदों को खाना खाने से कोई मोटे नहीं होते ना, उनका ज़ीरो कोरिलेशन है खाना खाने से उनके वज़न का। जो खाना खाने से मोटे हो जाते हैं उनका पॉजिटिव कोरिलेशन है, जो खाना खाने से और भी पतले हो जाते हैं उनका नेगेटिव है। तो पॉजिटिव, ज़ीरो एंड नेगेटिव, ज़ीरो से वन तक जाएगा तो पॉजिटिव, ज़ीरो से माइनस वन तक जाएगा तो वो नेगेटिव। इस बात को याद रखें। और ये कोरिलेशन प्लॉट यहाँ पे बनता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपने इस कोरिलेशन प्लॉट का टाइटल भी देना है तो आप यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, लिखेंगे P L T dot title. Title लिखने के बाद इसके अंदर आप स्ट्रिंग में देंगे हीट मैप ऑफ कश्ती डेटा, ठीक है। आप चेक करेंगे इसका टाइटल ऊपर आ जाएगा सिंपली लाइक दिस। तो इस तरीके से P L T dot title होगा। इसी तरीके से आपने बाकी भी टाइटल्स देने हैं और ये आपने चीज़ जो है इसको अच्छे तरीके से देखना है, ठीक है जी। अब आगे चलते हैं, हम बनाते हैं यहाँ पे, अ, इसको मैं पेस्ट करता हूँ। अब यहाँ पे मैं सिर्फ एक चीज़ चेंज करनी है, वॉयलन प्लॉट, ठीक है। चेक कीजिएगा, ले जनाब ये वायलन प्लॉट बन गया सेम उसी कोड के अंदर। यही खूबसूरती है इसकी कि उसी कोड के अंदर आप सारी चीज़ें करने के बाद प्लॉट्स बना देते हैं, ठीक है। तो आज हमने इतने ज़्यादा प्लॉट्स देखे, आपसे रिक्वेस्ट है कि इन सभी प्लॉट्स को आयरस के डेटा सेट पे ट्राई करें। आयरस के डेटा सेट पे ट्राई करने के बाद आप मुझे भेजें, यानी कि फूल के डेटा सेट पे। कैसे भेजना है आपको पता है, जो इस कोर्स में इनरोल्ड हैं, जो दूसरे लोग हैं वो ना भी भेजें तो कोई इशू नहीं है। इस वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इंशाल्लाह हम बहुत जल्द मिलने वाले हैं इसकी स्टैटिस्टिक्स इसके पीछे क्या चलती है उस लेक्चर को लेके। तो आज हमने seaborn, matplotlib, pandas और नमपाई की लाइब्रेरी, पांडास और नमपाई तो मैंने इतनी यूज़ नहीं की, लेकिन seaborn एंड matplotlib को यूज़ करते हुए आज आपको बताया कि प्लॉट्स कैसे बनते हैं। इतना ही आसान है प्लॉट्स बनाना। अब आगे जो काम है मैं आपको बताने वाला हूँ कि प्लॉटली को कैसे यूज़ करना है और स्टैटिस्टिक्स और बाकी data visualization कैसे करनी है। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।